Jai Hind. Class 8 की history NCERT का चैप्टर नंबर 3 हम कर रहे हैं। दोस्तों अभी तक देखिएगा तो पिछले वीडियो में हमने देखा था कि आखिर ब्रिटिशर्स ने कैसे किसानों को लूटा, ठीक है। वो कुछ तरीके लेके आए थे जिसकी वजह से, मदद से उन्होंने किसानों को बहुत लूटा था, ठीक है, बर्बाद करके छोड़ दिया था उनको। वो तीन तरीके कौन कौन से थे? परमानेंट सेटलमेंट, महलवाड़ी सेटलमेंट और तीसरा था मुंद्रो सिस्टम, जिसको हम रोतवाड़ी सिस्टम भी कहते हैं, ठीक है। अब आपसे मेरा एक क्वेश्चन है, तीनों जो आपके जो सिस्टम थे ये, ये कौन लेके आया था, इसके आपको आंसर बताना है कमेंट सेक्शन में, ठीक है। परमानेंट सेटल, परमानेंट सेटलमेंट कौन लेके आया, फिर आप देखिएगा तो यहाँ पे महलवाड़ी सेटलमेंट कौन लेके आया और तीसरा मुंद्रो सिस्टम कौन लेके आया, ये आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में, ठीक है। मैं जानना चाहूँगा क्या वीडियोस को अच्छी तरीके से फॉलो कर रहे हैं नहीं, ठीक है। आज दोस्तों हम करने वाले क्रॉप्स फॉर यूरो। अब देखिए क्या था ना, ये लोग क्या करते थे, ब्रिटिशर्स रेंट तो कलेक्ट करते थे ही पीजेंट से, जो भी वो लोग खेती बाड़ी करते थे अपने जितने, ठीक है, जितनी प्रोडक्शन हो रही है एक किसान कर पा रहा अपनी लैंड में, उसके हिसाब से ये लोग रेंट तो कलेक्ट करते थे ब्रिटिशर्स। साथ ही साथ में ना ये ब्रिटिशर्स ईस्ट इंडिया कंपनी वाले उन किसानों, किसानों से वो क्रॉप्स भी उगवाते थे जो, जो क्रॉप्स ये लोग सीधे ब्रिटेन भेज सकें, ठीक है, ठीक है। ये मतलब यहाँ पे देखिएगा, British also realise that the countryside could not only yield revenue, it would also grew crops that Europe required. ये लोग क्या सोचते थे यार, सिर्फ रेवेन्यू मतलब यहाँ हम यहाँ से लें वो अच्छी बात नहीं है, हम इन लोग से ना क्रॉप्स भी लेते हैं, ठीक है। वो क्रॉप्स इनसे उगवाते हैं जिसकी डिमांड ब्रिटेन में या यूरोप में बहुत ज़्यादा है, और अगर डिमांड ज़्यादा है तो भाई साहब जाहिर सी बात है फिर से पैसा ही पैसा। अरे सिंपल सी चीज़ मैं बताऊंगा, ये जो कंपनी के बारे में जितनी पढ़ाई करने वाले हैं ना, इनमें जो की हाईलाइट रहने वाली है ना, पैसा रहने वाली है। आए थे ये लोग मेन पैसा ही कमाने ना, ठीक है, तो प्रॉफिट ही जनरेट करना इनका मेन मकसद था। तो ये देखिएगा तो एक की टर्म रहने वाली है जितनी बार भी हम कंपनी को पढ़ने वाले, ईस्ट इंडिया कंपनी का जितना भी हमने पढ़ा है अभी तक, मेन मोटिव इनका था पैसा, ठीक है। It could also grew crops that Europe required. इन्होंने देखिएगा वो क्रॉप्स उगवाए, ठीक है, किसानों से देखिएगा बोला कि उगाओ, जिसकी डिमांड यूरोप में काफ़ी ज़्यादा थी। कुछ अगर ऐसे क्रॉप्स देखिएगा तो कैसे, जैसे कि ओपियम हो गया, इंडिगो, ओपियम यानी अफीम वगैरह हो गया, इंडिगो देखिएगा तो डाई कलर होता है, सॉरी ब्लू डाई कलर होता है, ठीक है, ब्लू कलर होता है, नेचुरल कलर होता है, ठीक है। तो लेट एटीन्थ सेंचुरी में देखिएगा तो कंपनी ने अपनी पूरी जान झोंक दी थी कि ये जो ओपियम और इंडिगो की कल्टीवेशन है इसको एक्सपेंड किया जाए, ठीक है, क्योंकि इसकी डिमांड देखिएगा तो बाहर बहुत ज़्यादा थी और बहुत ज़्यादा पैसे इनसे मिलते भी थे, मतलब कंपनी को मुनाफा होता था। The British persuaded और forced cultivators in various parts of India to produce other crop. साथ ही साथ में ब्रिटिशर्स ने देखिएगा तो कल्टीवेटर्स को फोर्स भी किया पूरे भारतवर्ष में जितने भी इलाकों पे इनका कंट्रोल था, ठीक है, कि आप लोग मतलब कुछ क्रॉप्स उगाए, पर्टिकुलरली देखिएगा तो जूट इन बंगाल, ठीक है, जूट बोला कि बंगाल में उगाओ, टी को आसाम में उगाओ, sugar cane in the United Provinces यानी यूपी की बात हो रही है यहाँ पे, Wheat in Punjab, cotton in Maharashtra and Punjab, ठीक है, राइस इन मद्रास। मतलब ये जितने भी आप यहाँ पे देख रहे हैं कि क्रॉप्स उगा रहे हैं, ये क्रॉप्स उग रही हैं, ये सारे क्रॉप्स ये लोग क्या करते थे, यूरोप भेज देते थे और फिर प्रॉफिट कमाते थे उसे सेल करके। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि क्रॉप्स वगैरह का भी यहाँ पे सीन आ रहा है। ये हम सेकंड पार्ट कर रहे हैं दोस्तों इस चैप्टर का, जिसमें हम देखिएगा मेन मेरा अगर इतने सारे क्रॉप्स में से जो मेन फोकस रहने वाला है जिस क्रॉप पे, वो उस क्रॉप का नाम है इंडिगो। मेन मोटिव है इस सेकंड चैप्टर का इंडिगो, ठीक है। हम इंडिगो के बारे में पढ़ाई करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये रहा इंडिगो, आपको यहाँ देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब आगे चलते हैं। Does colour have a history, यहाँ पे पूछा गया कि कलर की हिस्ट्री है। भाई जाहिर सी बात है कपड़ों में कलर यूज़ होता है तो कलर की तो हिस्ट्री है, ठीक है, इसमें नो डाउट है, येस लगा दीजिएगा आगे। अब यहाँ पे ये आपको सिर्फ सिंपल सा बताने के लिए, अब ये कोई टॉपिक से आप भटक नहीं रहे हैं। इंडिगो यहाँ पे देखिएगा तो आपका इंट्रोड्यूस कर रहे हैं हम। यहाँ पे देखिए, यहाँ से आपकी इंडिगो का जो टॉपिक है ये शुरू हो जा रहा है। ये देखिए एक ओवरव्यू मैं दे रहा हूँ, बाकी के जितनी भी मेन मेन पॉइंट्स हैं ना, why the demand for Indian indigo, ठीक है, आखिर इंडियन इंडिगो की इतनी ज़्यादा डिमांड क्यों थी यूरोप में, ठीक है, ये सब हम जो पढ़ने वाले हैं ना इंडिगो के बारे में, इंडिगो कैसे प्रोड्यूस होता था, ये सब हम नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं। इंटरेस्टिंग वीडियो होगी वो भी दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर सिर्फ मैं आपको एक ओवरव्यू दे रहा हूँ। यहाँ पे आपके सामने दो इमेजेस दिख रही हैं, जिसमें एक देखिएगा तो आपको कालामारी प्रिंट दिख रहा है जो बीसवीं शताब्दी में भारत में देखिएगा तो बनाई जाती थी, और एक मॉरिस कॉटन प्रिंट दिख रहा है जो नाइनटीन सेंचुरी इंग्लैंड में बनती थी। इन दोनों प्रिंट्स में अगर आप देखिएगा कॉटन जो टेक्सटाइल, ये जो कॉटन है, सॉरी क्लोथ है, इसमें देखिएगा तो ब्लू कलर का यूज़ किया गया। ये जो ब्लू कलर है ना दोस्तों, ये इंडिगो से लिया गया है, ठीक है, इंडिगो से लिया गया है, ठीक है। इन दोनों चीज़ों में एक प्लांट जो कॉमन है, एक चीज़ जो कॉमन है वो है इंडिगो, ठीक है। Kalamari print created by weavers of Andhra Pradesh. देखिए कालामारी जो प्रिंट है ये इसको कौन देखिए क्रिएट करता था, weavers of Andhra Pradesh. Floral cotton print designed and produced by William Morris. जो फ्लोरल कॉटन प्रिंट थी ना डिजाइन, ये वाली, ठीक है, ब्लू वाली, ठीक है, इसको कौन डिजाइन और प्रोड्यूस करता था, विलियम मॉरिस। विलियम मॉरिस कौन था, एक फेमस पोएट एंड आर्टिस्ट था उन्नीसवीं शताब्दी ब्रिटेन का, ठीक है। There is one thing common in the two prints, both use a rich colour commonly called indigo. दोनों चीज़ में जैसा कि मैंने आपको बताया था, एक चीज़ कॉमन है कि दोनों ने रिच ब्लू कलर को यूज़ किया गया, ठीक है, ब्लू कलर दोनों में हमें यूज़ होता हुआ दिख रहा है। उस ब्लू कलर को देखिएगा कहाँ से ये लोग निकालते थे, इंडिगो से निकालते थे। इंडिगो क्या है, the blue that you see in these prints was produced from a plant called indigo. Indigo एक प्लांट था जिससे देखिएगा तो ये लोग ब्लू कलर निकालते थे, बनाते थे, ठीक है। It is likely that the blue dye used in the Morris plants in the nineteen century Britain Britain nineteen century Britain, ठीक है, यहाँ पे कॉमन लगा दीजिएगा, was manufactured from indigo plants in cultivated plants cultivated in India. अब देखिए ये माना जाता है, माना क्या जाता है, यही हुआ ही होगा, ठीक है, सच सच्ची बात होगी कि जो मॉरिस प्लांट में, यानी जो मॉरिस की जो प्लांट थी, विलियम मॉरिस की जो प्लांट थी, वहाँ पे जो ये print sorry blue colour blue dye का जो यूज़ होता था, 19वीं शताब्दी में, ये जो ब्लू डाई था ये इंडिगो से बन के आया था। और उस टाइम पे देखिएगा इंडिगो कहाँ पे मैन्युफैक्चर हो रहा था, भारत में। यानी भारत में जितना भी इंडिगो मैन्युफैक्चर हो रहा था, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी उसे इंग्लैंड भेज देती थी और इंग्लैंड में जितनी भी टेक्सटाइल कंपनीज हैं, ठीक है, उनको बेच के प्रॉफिट कमाती थी और वही टेक्सटाइल कंपनीज देखिएगा इस इंडिगो को यूज़ करती थी अपने कपड़ों में, ठीक है। उस टाइम पे देखिएगा तो India was the biggest supplier of indigo in the world at that time, ठीक है। भारत देखिएगा दुनिया का सबसे बड़ा सप्लायर था इंडिगो का पूरी दुनिया में, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एक चीज़ देख ली कि ये पूरा देखिएगा जो सेकंड पार्ट होने वाला है चैप्टर का, ये इंडिगो से रिलेटेड होने वाला है। इंटरेस्टिंग चैप्टर है दोस्तों, मज़ा आएगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने एक ओवरव्यू दे दिया आपको कि हम यहाँ पे किस चीज, किस टॉपिक की बात करने वाले हैं, इंडिगो की बात करने वाले हैं, ठीक है। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो यार सब्सक्राइब करिएगा चैनल को, लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक दीजिए। और जो मैंने क्वेश्चन पूछा था आपसे कि परमानेंट सेटलमेंट, महलवाड़ी सेटलमेंट और जो मुंद्रो सिस्टम था ये कौन लेके आया था, आपको उसका आंसर देना है कमेंट सेक्शन में। बस इतना ही था इस वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो आपकी बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, मज़ेदार होने वाली है, तो बने रहिएगा चैनल के साथ। Thank you so much, God bless you all, Jai Hind.